नमस्ते, मैं Indu Ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ। अभी मलमास का महीना शुरू हो चुका है और ये चलेगा एक महीना। 16 दिसंबर 2023 से इसकी शुरुआत हो चुकी है। ये चलेगा 15 जनवरी 2024 तक, यानी कि संक्रांति तक ये चलेगा। ठीक है, इस पूरे एक महीने में आपको क्या करना चाहिए आज मैं आपको वो बताने वाली हूँ, क्योंकि ये जो मलमास का जो महीना होता है ये भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन इसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। ये खास तौर पे आपको इसमें अपने लिए करना है। आप एक तरह से बोल सकते हैं कि आपको अपनी क्लींजिंग करनी है। किस तरीके से हम नहाते हैं, नहाते हैं ना, उसी प्रकार से आपने जो भी कर्म किए हैं उसको क्लियर करने का ये एक बहुत अच्छा टाइम पीरियड है। इसमें से कुछ आपको मैं बातें बताने जा रही हूँ, इसको आप करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये करने के बाद आप अपने जीवन में परिवर्तन देख पाएंगे अगर आप इसको विश्वास के साथ करेंगे तो। बहुत ज़्यादा आपको दिक्कतें आ रही है, आपका कोई भी कार्य नहीं हो रहा, आप बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उसका रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा, जीवन में मान सम्मान आपको बिल्कुल भी नहीं मिल पा रहा है, आप ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार हो चुके हैं, कोई भी आपका कहना नहीं मानता, कोई भी ऐसी दिक्कत है या इसके अलावा कोई भी आपको प्रॉब्लम्स है, तो आज मैं आपको जो बताने वाली हूँ ये सिंपल सिंपल चीज़ें आप कर सकते हैं, या इनमें से कोई भी एक आध भी आपने कर लिया तो भी इससे परिवर्तन आप देख पाएंगे। सबसे पहले तो ये माना जाता है कि ये महीने में भगवान विष्णु की खास तौर पे पूजा करनी चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे पूरे दिन में आप मंत्र जाप बोल सकते हैं मन में, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ऐसा मन में आप बोलते चले जाएं, ताकि अगर आपको कोई नेगेटिव विचार भी आ रहे हैं ना तो उसको ये एक ब्रेक लगाने का एक बहुत अच्छा तरीका है। बहुत बार आप सवाल पूछते हैं ना कि मैं, मुझे बहुत ज़्यादा नेगेटिव विचार आते हैं तो क्या करें, इमीडिएटली ये मंत्र जाप आप शुरू कर दें तो आपकी जो वहाँ पे नेगेटिव विचार की जो एनर्जी है वो इंस्टेंट वहीं पे कट हो जाएगी। ठीक है, एक ये करना है। दूसरा, जब भी आपको मौका मिले, वैसे तो रोज करना चाहिए, लेकिन जब जब आपसे हो आप ये कीजिएगा, विष्णु सहस्त्रनाम आप ये अगर पढ़ते हैं ये पूरा महीना तो बहुत शुभ माना जाता है। भगवत गीता पढ़ना भी बहुत ज़्यादा शुभ होता है। साथ ही साथ आप रामचरितमानस वो भी आप पढ़ सकते हैं। भगवत गीता भी आप क्या कर सकते हैं, रोज एक अध्याय पढ़ सकते हैं। हार्डली आपको I think 10 minute लगेंगे अगर आप आराम आराम से भी पढ़ते हैं ना, 10 मिनट एक अध्याय रोज आप पढ़े, जब आपके सारे हो जाए फिर से आप रिपीट कर दें। अगर आप इसको नियम में भी बना लेते हैं तो इससे भी आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी अपने अंदर महसूस करेंगे। अच्छा, अब इसके अलावा आपको क्या करना है, कोशिश करें कि आप क्या करें कि हर शुक्रवार को ये मलमास में आप खीर ज़रूर से बनाएं, या आप क्या करें सफ़ेद मिठाई आप ले लें, चाहे तो खुद बनाएं चाहे तो आप रेडीमेड लेके आएं और उसको अपने घर के पूजा स्थान पे रखें। आप ये मंत्र बोले ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, या आप विष्णु सहस्त्र नाम का आप पाठ कर लें और उसके बाद वो खीर आप खुद भी खाएं या मिठाई आपने जो रखी वो खुद भी खाएं और परिवार वालों को भी बांटें।
ये एक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, आपको लगता है कि बस आपका कोई भी कार्य हो नहीं रहा है, जैसे किसी ने ना बांध दिया है, तो अब आप क्या करना, ये पूरे महीने जो तुलसी का जो पौधा होता है उसकी जो मिट्टी होती है ना, उसका तिलक रोज सुबह नहाने के बाद आप लगाना शुरू कर दीजिए। सिर्फ संडे को आप छोड़ दीजिएगा, बाकी सब दिन आप लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी चाहे तो वहां से थोड़ी मिट्टी उठाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है संडे को भी, क्योंकि तुलसी के पौधे को तो आप छू नहीं रहे, वहाँ की मट्टी ले रहे हैं, तो वो भी आप अगर कंटिन्यू करना चाहें तो आप कर सकते हैं। शाम के वक्त अगर आप तुलसी के पौधे के आगे दिया जलाते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। कई लोग अपने रूटीन में ऐसा करते हैं, लेकिन अगर आप नहीं करते तो एटलीस्ट इस महीने आप ज़रूर से कीजिएगा। घी का दीपक आप ज़रूर सांझ के वक्त या सांझ के बाद आप ज़रूर से वहाँ पे जला दीजिएगा। अच्छा, इसके अलावा आपको क्या करना है, ये पूरे महीने में आप जितना हो सके ना अपने हाथों से दे। मान लो कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे की दिक्कतें आ रही है, ठीक है, आपको प्रमोशन नहीं हो रही, पैसे आते हैं पैसे की बरकत नहीं हो रही, कर्जे की समस्या बढ़ती चली जा रही है, तो जो भी इनकम आती है उसमें से थोड़ा आप साइड करते चले जाएं। कई लोग क्या करते हैं, ऐसे रैंडमली करते हैं दान, ठीक है, वो कीजिए, वो बहुत अच्छी बात है, वैसे करना भी चाहिए, लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि जो आपकी इनकम आ रही है ना उसमें से एक परसेंटेज या एक रेशियो फिक्स कर दीजिए कि इतना तो मैं साइड करूँगा ही करूँगा। फिर वो जब आपको लगे कि अच्छा खासा अमाउंट जमा हो जाए तो उसमें से कोई चीज़ लाके, चाहे वो खाने की हो, चाहे दवाइयों के रूप में हो, या मान लो किसी की शादी नहीं हो रही, कोई पढ़ाई नहीं कर पा रहा है, कोई किताबों के रूप में, किसी भी तरह से आप वो हेल्प कर सकते हैं। अगर आपको वो जो इनकम है आपकी बैंक में आती है तो आप अपने जो मोबाइल में नोट्स होता है ना उसमें लिखते चले जाइए, फिर आपको लगेगा अच्छी खासी रकम हो गई तो उतना निकाल के आप किसी को हेल्प भी कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, ये पूरे महीने जितना हो सके आप खाने की चीज़ें बांटिए। आप पानी की बॉटल दे सकते हैं, या जैसे किसी को कपड़ों की ज़रूरत है, अभी ठंडी का मौसम है तो आप जैसे स्वेटर ला के दें, जुराबे ला के दें, या किसी को आप चाय पिलवा दें। आप जाएँ, देखिए अभी बहुत ज़्यादा अभी ठंडी कई शहरों में बढ़ती चली जाएगी, तो आप ऐसे में उनको अगर गरम-गरम चाय पिलाते हैं अपने हाथ से तो ये बहुत ज़्यादा शुभ होता है। आपके घर में जो सेवा कर्मी हैं उनको चाय की पत्ती का आप पैकेट दे सकते हैं, या चीनी या शक्कर का एक पैकेट साथ में दे सकते हैं। इस तरह से पाउच, या जो अन्न होता है वो कच्चा अनाज होता है उसकी बैग्स बना के आप दे सकते हैं, या रेडी जो खाना आता है कि इंस्टेंटली खा लिया, कोई भी खाना हो वो आप दे सकते हैं। पर इस तरह का खाना आपको नहीं देना कि ये बच गया चलो हम तो नहीं खाएंगे अब इसको दे देते हैं, नहीं, आपको वो अलग से स्पेशली खरीदना है। और ख़ास यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि आप उनको ना ऐसा खाना ला के दें जो उनका देख के मन खुश हो जाए, जो आपको लगता है कि अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, वैसा खाना उनको अपने हाथों से खिलाए।
इससे क्या होगा, उनको भी बहुत ज़्यादा खुशी होगी और आपको भी बहुत ज़्यादा खुशी होगी। ये पूरे महीने आपको दो चीज़ ज़रूर से करनी चाहिए। सबसे पहला, सिंपल आपको कपूर लेना है, उसमें थोड़ा सा घी आपको डाल देना है, दो लौंग आपको डालनी है फूल वाली। अब इसको जला के पूरे घर में आपको धुआं करना है। इसको करना है आपको सांझ के वक्त, अगर वो पॉसिबल नहीं है तो आप सुबह भी इसको कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि ये पूरा महीना आप इसको रूटीन में ज़रूर से सेट करें। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, घंटी जो होती है ना, बेल, वो आपको लेनी है और आपको हर कमरे में वो बजाते चले जाना है। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो आप क्या करेंगे, मोबाइल पे आप मंत्र प्ले करेंगे और वो मंत्र को आप लेके मतलब घुमाते हुए चले जाएंगे। वो भी नहीं तो खुद आप बोलिए, वो तो सबसे बेस्ट है। मतलब आपको मुंह से उच्चारण करना है, मन में बोलना एक अलग होता है, लेकिन जब आप घूमेंगे तो उसको जोर से बोलना है। इससे क्या होगा, जो आपके घर की दीवारें हैं, जो फर्नीचर है, वो भी वो मंत्र को एब्जॉर्ब कर लेगा और पूरी तरह से वहां पे पॉजिटिविटी आ जाएगी। तो इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ आप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको क्या करना है, हर शनिवार शनिवार को आपको पोछे के पानी में थोड़ा सा नींबू का रस डालना है, थोड़ा सा फिटकरी का पाउडर डालना है और थोड़ा सा नमक डालना है और इस पानी से आपको पोछा पूरे घर में लगवाना है। बाद में आपको चाहिए तो आधे घंटे बाद साफ पानी का पोछा लगवा दे, ठीक है। खुद की भी आपको क्लींजिंग करनी है। कैसे आप क्लींजिंग करेंगे? रोज सुबह उठते ही आपको मन में माफ़ी मांगनी है, ईश्वर से माफ़ी मांगनी है। आपको ये बोलना है कि जाने अनजाने में मैंने किसी का भी दिल दुखाया होगा, किसी को भी तकलीफ दी होगी, तो मुझे माफ़ कीजिएगा, मुझ पर कृपा कीजिएगा, दया कीजिएगा। ये रोज़ आपका डेली रूटीन में होना चाहिए। आप चाहे तो सुबह उठते ही बेड पे बैठ के ऐसा कर सकते हैं। अपने पितरों से भी आप माफ़ी मांगना शुरू कर दें, अपनी और अपने परिवार की तरफ से। डेली आप ये सेट कर दीजिए रूटीन में, देखिए बहुत फर्क आएगा। Last but not the least, आपको क्या करना है, नहाने के पानी में हफ्ते में एक बार एप्सम सॉल्ट, जो इजीली आपको केमिस्ट की शॉप पे मिल जाएगा, वो आप डालें नहाने के पानी में, उस पानी से स्नान करें और बाद में आप ऊपर से अपने प्लेन पानी डाल दें। हफ्ते में एक ही दिन कीजिएगा, कंटिन्यू उसको नहीं करना। और ये आप थर्सडे यानी कि गुरुवार छोड़ के बाकी कोई भी दिन कर सकते हैं, ठीक है। ये जो छोटे-छोटे उपाय है ना, ये सुनने में छोटे लगते हैं, लेकिन है बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली। इनको कीजिएगा ज़रूर और मुझे बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये करके। और हाँ, अभी मैं ऑनलाइन कोर्स कराने जा रही हूँ जो कि है मैजिकल रेमेडीज़। तो अगर आपने एनरोल नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं आपसे यहाँ पे बताने वाली हूँ बहुत ज़्यादा अचूक उपाय, सीक्रेट रेमेडीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। ऑलमोस्ट हर प्रॉब्लम के लिए आपको अचूक उपाय बताए जाएंगे और बहुत ही आसान होंगे। दो दिन की ये जूम मीटिंग होगी, आप नहीं अटेंड कर सकते तो आपको इसकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी। आप क्या कर सकते हैं, नीचे आपको लिंक दिया गया, वहाँ पे आप जाके फॉर्म भर सकते हैं। तो जल्दी से आप इस कोर्स को एनरोल कर लीजिए। तो हम मिलेंगे अगले एपिसोड में अगली नई जानकारी के साथ। तब तक आप मस्त रहें, खुश रहें, अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखें। नमस्कार।